गाइस साम के समय मंदिर पर जाना कितना मतलब कि मस्त वाइब आती है भाई एकदम मतलब सांती मिलती है और अराम से कोई टेंशन नहीं लगता भाई लाइफ लगती अच्छी चल रही है है कि अब आए कि अब आओ को अब फिर्ट अब यूज़ा अब इस लोफ वह कि तो यहां पर रोज आते जाते देखते रहें थे वाई पितना संदर दिखता है मंदिर यहां अब बहुत च्छोड़ च्छोड़े मंदिर होते थे तो आज हम आई गये मंदिर देखने के लिए तो आप लोग को भी दिखाते हैं मंदिर आईए हमारे साथ एंज्वाइए करिए मंदिर का तो गाइस यहाँ पर छोड़ी-छोड़ी मंदिर बनी हुई है और यह पनकी नहर है देख सकते हैं कितना अछह पानी बहे रहा है स्नहर में और सामने की तरफ एक मंदिर है संकर जी की और इस तरफ यह छोटे चोटे बहुत सारी मंदिर बनी हुई है और यहाँ पर छट पूजा की दिन मेला लगा होता है, छट पूजा की दिन यहाँ पर बहुत सारी भीड होती है, गैस इतनी भीड होती है कि आपको पतलब की चलना मुश्किल हो जाएगा, और बहुत सारे लोग यहाँ पर छट मैया की पूजा करते हैं, और यह साम के समय यह तो व्जश्ट वगल में यह पनकी नहार है यहां सामकरना जारा काफी अच्छा होता है तो आज हम विजिट कर लिए काफी दिन से आते जाते देखते रहते तो वह वाई काफी अच्छा लग रहा ऐसी मंदिरें छोड़ी छोटी तो जानने की इच्छा थी था हम भी चले आए पास से देखने अब इसमें क्या है जिस जिसने बनवाया है सबका नाम लिखा जैसे इसमें सौरब सिंग संजय और इसमें लिखाया जै छट मईया तो यह सारी चीजी लिखी है और बहुत सारी य में हमें लग रहा है एक किलो मिटर तक ऐसी बनी है वह इतनी दूर तक पूरा बना है मस्त तो साम का समय मतलब नदी क्नारा साम के समय नदी क्नारे बितीत करना काफी अच्छा लग था गाईस आगार तेरा पानी दमरत वुल हमाले से तू आई वीची तेरी कादी जैची धारा मीलो तक लहँदा आई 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 कर दो कर दो साम के समय मंदिर पर जाना कितना मतलब की मस्त वाइब आती है वही एक दम मतलब सांती मिलती है और अराम से कोई टेंसे नहीं लगता भाई लाइब लगती अच्छी चल लगी है कि अच्छी चल लिए